यह है गाइस 2024 की all new Bajaj CT 110 X OBD2 E20 model. आज मैं इस बाइक का फुली डिटेल्स में रिव्यू करने वाला हूँ। सो आज हम बात करेंगे इस बाइक के जो न्यू फीचर्स के बारे में, साथ ही में प्राइस बढ़ने के बाद अब इस बाइक की ओवरऑल ऑन रोड प्राइस क्या है, माइलेज कितने देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सर जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में देने वाला हूँ। Before we start this review, special thanks to Vetran Bajaj. अगर आपको बजाज का कोई भी प्रोडक्ट देखना है तो शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। So we can start this review. Start करते हैं वॉक अराउंड से। एक बार आप इस बाइक का फ्रंट लुक चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप के इसका फ्रंट लुक है। साइड लुक की अगर हम बात करें तो कुछ ऐसा इसका साइड लुक है, यहाँ पर आप देख लो। तो भाई स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो फ्रंट में इसका बड़ा सा वाइजर है जो कि आपको मैट ब्लैक कलर के साथ मिलता है, जो कि फाइबर बॉडी का है। तो काफी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। बाकी बीच में लगेगी नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। तो यहाँ पर इसके एलईडी डीआरएल से कुछ इस टाइप से जो है ऑन होते हैं, जो कि इस बाइक को काफी अच्छा लुक देते हैं। अब हम बात करते हैं इसके हेडलाइट के बारे में। तो यहाँ पर आपको मल्टी रिफ्लेक्टर हेलोजन हेडलाइट का सेटअप मिलता है। तो नाइट के अंदर इस हेडलाइट की विजिबिलिटी आपको काफी हद तक अच्छी देखने को मिल जाएगी। एंड साइड में अगर आप देखते हैं तो साइड में रेड एंड ग्रे कलर के ग्राफिक्स है, जो कि इस बाइक को काफी अट्रैक्टिव लुक देते हैं। जहाँ पर बात कीजिए इंडिकेटर्स की, तो साइड में आपको हेलोजन बल्ब इंडिकेटर्स का सेटअप मिलता है, कुछ इस टाइप से जो है ऑन होते हैं। इंडिकेटर्स का लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। तो भाई कुछ ऐसे इसका और लुक आने वाला है, तो करते इसको बंद। जहाँ पर बात कीजिए सस्पेंशन की, तो इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। तो खराब रास्तों के ऊपर ये आपको काफी हद तक अच्छा कंफर्ट देने वाले हैं। सस्पेंशन के साइड में इसके रबर केटर से, जो कि सस्पेंशन के लाइफ को जो इंक्रीज करते हैं। तो अब हम बात करते हैं इसके मडगार्ड के बारे में। तो मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक का मडगार्ड है, जो कि आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। तो भाई काफी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। मडगार्ड का लुक एक बार आप देख लो। जहाँ पर बात की जाए टायर्स की, तो इसके फ्रंट में आपको 2.75 P17 के रेडियल ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 17 इंच ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स के साथ आते हैं। एक बार इसके एलॉय व्हील्स का लुक चेकआउट कर लो, कुछ ऐसे इसका लुक है। जहाँ पर बात की जाए ब्रेकिंग की, तो इसके फ्रंट में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको ब्रेकिंग मिलती है। फ्रंट टायर की विड्थ की अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है, यहाँ पर आप चेकआउट कर लो। मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक के साइड मिरर से एक बार आप इसके साइड मिरर्स का लुक चेकआउट कर लो, कुछ ऐसे इसका और लुक आने वाला है। इस बाइक के अंदर आपको अपराइट हैंडल बार का सेटअप मिलता है, जो कि थोड़ा बहुत ऊपर उठा हुआ है। ये इसकी ग्रिप। इस बाइक का क्लच जो है दोस्तों काफी लाइट है। लो बीम हाई बीम स्विच, आगे में इसका पासिंग स्विच, नीचे में turn indicator switch and horn switch. Matte black colour के साथ इस बाइक का हैंडल बार है, जिसके बीच में इसका रॉड है, जो कि देखने के लिए इस बाइक को काफी अच्छा लुक देता है। फुल्ली एनालॉग मीटर कंसोल का यहाँ पर आपको सेटअप मिलता है। एंड यहाँ पर इस बाइक का accelerator, brake lever, main headlight on off switch and नीचे में इसका सेल्फ स्टार्ट स्विच है। अब हम बात करते हैं इस बाइक के की के बारे में। तो सिंपल से इसकी की है। की के ऊपर कोई भी बजाज की ब्रांडिंग नहीं है। की का लुक एक बार आप देख लो।
बाकी ये इसका की पॉइंट। तो करते इसको ऑन, कुछ इस टाइप से जो ऑन होता है। एनालॉग के साथ इसका स्पीडोमीटर, बाकी बीच में इसका ओडोमीटर, एनालॉग के साथ इसका फ्यूल गेज, यहाँ पर न्यूट्रल की light, check engine light and high beam passing की लाइट है। एंड साइड में आपको टर्न इंडिकेटर की लाइट मिलती है। बाकी बीच में जो है बजाज की ब्रांडिंग है। तो ये था इसका overall meter console. Fuel tank की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 11 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है। फ्यूल टैंक जो आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ मिलता है, जो कि मेटल बॉडी का है। एंड बीच में इसका फ्यूल कैप है, जो कि आपको सिल्वर फिनिशिंग के साथ मिलता है। इसकी भी क्वालिटी दोस्तों काफ़ी अच्छी है। तो भाई फ्यूल टैंक के ऊपर आपको काफ़ी अच्छी ग्लॉसी ब्लैक कलर की फिनिशिंग मिलती है। फ्यूल टैंक का साइड लुक एक बार आप देख लो, कुछ ऐसे इसका साइड लुक है। फ्यूल टैंक के साइड में आपको सिटी के ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि आते हैं व्हाइट कलर के साथ में। एंड यहाँ पर रेड एंड ब्लैक कलर का यूज़ किया है। एंड साइड में इसका थाई पैड है, थाइस को सपोर्ट करने के लिए। तो ये था इसका ऑल फ्यूल टैंक। अब हम बात करते हैं इसकी सीट के बारे में। तो यहाँ पर आपको सिंगल सीट मिलती है, जो कि इसकी कुशन जो दोस्तों काफ़ी अच्छी है। तो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल इस बाइक की सीट है। तो लॉन्ग राइड के लिए यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। 812 एम एम इसकी सीट हाइट है। सीट का साइड लुक एक बार आप देख लो। आते इसके साइड में ये इस बाइक का साइड पैनल, जिसके ऊपर आपको वन टेन एक्स के ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि आते हैं white, red and black colour के साथ में, जो कि इस बाइक को काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देते हैं। एंड ये इसके साइड पैनल का लॉक, तो इसका साइड पैनल आपको फाइबर बोर्ड के साथ मिलता है। तो आते हैं इसके रियर की तरफ, ये इसके ग्रैब हैंडल्स, जो कि आपको मेटल बॉडी के साथ मिलते हैं। इसकी भी क्वालिटी दोस्तों काफ़ी अच्छी है। एंड ये इसका लगेज कैरियर, जिसके ऊपर आप अपना सामान वगैरह रख सकते हैं। तो ये इसकी काफ़ी अच्छी बात है। स्टार्ट करते हैं इस बाइक के रियर लुक से। कुछ इस टाइप के इसका रियर लुक है। तो स्टार्ट करते हैं इसके रियर से। तो इस कैरियर में आपको हेलोजन टेललाइट का सेटअप मिलता है, कुछ इस टाइप से जो ऑन होती है। एंड साइड में उसी टाइप के इसके हेलोजन बल्ब इंडिकेटर्स है। बाकी बीच में लगेगी नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। एंड यहाँ पर इसका रिफ्लेक्टर है। इसका रियर वाला मडगार्ड आपको फाइबर बोर्ड के साथ मिलता है। मडगार्ड का लुक एक बार आप देख लो, कुछ ऐसे इसका लुक है। स्टार्ट करते हैं इस बाइक के साइड लुक से। कुछ इस टाइप के इसका साइड लुक है। तो स्टार्ट करते हैं इंजन के फ्रंट से। तो इंजन के फ्रंट में इसका catalytic converter and oxygen sensor का पाइप है। एंड साइड में इसका क्रैश गार्ड है, जो कि आपको मेटल बॉडी के साथ मिलता है। तो भाई काफ़ी तगड़ी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। टोटल 117 mm तक का यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड फ्रंट में आपको सिंगल हॉर्न का सेटअप मिलता है। तो गाइस अब हम बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में। तो यहाँ पर आपको 115.45 सीसी का single cylinder four stroke two valve air cooled OBD two E twenty यानी कि B S six phase two F engine मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 8.6 पीएस की पावर और 9.81 एनएम तक का टॉर्क। तो भाई काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको पावर एंड टॉर्क मिलती है। एंड साइड में इसका गियर मैनुअल है।
Total four speed gear box setup के साथ बाइक आती है। ये इसके राइडर फुटरेस्ट एंड ये इसके एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट, ये आपको रबर पैडिंग के साथ मिलते हैं। एंड नीचे में इसका single stand and double stand है, जो कि आपको मिलता है साइड स्टैंड इंजन का टॉप सेंसर के साथ में। तो सेफ्टी वाइज ये फीचर काफ़ी अच्छी बात है। जहाँ पर बात की जाए सस्पेंशन की, तो इसके रेयर में आपको स्प्रिंग एंड स्प्रिंग सस्पेंशन का सेटअप मिलता है, जो कि एस एन एस सस्पेंशन है। तो ये भी काफ़ी कंफर्टेबल सस्पेंशन है दोस्तों। इस बाइक के अंदर आपको full body chain cover set मिलता है, जो कि मेटल बॉडी का है। इसकी भी क्वालिटी दोस्तों काफ़ी अच्छी है। तो ये जो है चेन को कवर करता है। इसके ऊपर टायर प्रेशर की इंफॉर्मेशन है। एंड यहाँ पर आपको बॉक्स टाइप स्विंग आर्म मिलता है, जो कि मेटल बॉडी का है। एंड ये इसका साड़ी गार्ड, ये भी आपको मेटल बॉडी के साथ मिलता है। एंड नीचे में अगर आप देखते हैं तो ये इसके लेडी फुटरेस्ट, तो ये सारा पार्ट आपको मेटल बॉडी के साथ मिलता है, जो कि मैट ब्लैक कलर का है। तो ये था इसका overall side look. Opposite side की लुक की अगर हम बात करें तो अपोजिट साइड से इस बाइक का सेमी लुक है, यहाँ पर आप देख लो। तो स्टार्ट करते हैं साइड से, तो उसी टाइप के इसका फ्यूल टैंक है, जिसके साइड में सिटी का graphics, thigh pad and side panel भी इसका ओवरऑल सेम ही है। यहाँ पर आप देख लो, जिसके ऊपर वन टेन एक्स की ब्रांडिंग आपको मिलती है। एंड नीचे में इसका इंजन गार्ड है, इसकी भी क्वालिटी दोस्तों काफ़ी अच्छी है। अपोजिट साइड से इंजन का लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ इस बाइक का इंजन है, जिसके ऊपर आपको बजाज की ब्रांडिंग मिलती है। यहाँ से आप इसके इंजन ऑयल को फिलअप कर सकते हैं एंड यहाँ से आप इसकी ऑयल की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको किक का ऑप्शन भी मिलता है। तो करते इसको बंद। ये इसके ब्रेक लीवर्स, साइड में राइडर एंड पिलियन फुटरेस्ट है। एक बार आप इस बाइक के एग्जॉस्ट का लुक चेकआउट कर लो, जो कि मेटल बॉडी का है। तो ये आपको मैट ब्लैक कलर के साथ मिलता है। एग्जॉस्ट की साइड की ब्लेड भी आपको मेटल बॉडी के साथ मिलती है। एग्जॉस्ट का लुक एक बार आप देख लो। तो ये था इसका ओवरऑल लुक। इसके साइड में भी आपको और एक लेडी फुटरेस्ट मिलता है, ये भी मेटल बॉडी का है। तो गाइस अब हम बात करते हैं इसके ब्रेकिंग के बारे में। तो इसके रेयर में आपको वन टेन एम एम का ड्रम ब्रेक मिलता है। सेफ्टी के लिए यहाँ पर आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिलती है। जहाँ पर बात की जाए टायर्स की, तो इसके रेयर में आपको three point zero zero by seventeen के रेडियल ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि सेवनटीन इंच ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स के साथ आते हैं। एलॉय व्हील्स का लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। रेयर टायर की विड्थ की अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है, यहाँ पर आप देख लो। तो गाइस इस बाइक के सारे फीचर्स इस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं। माइलेज की बात की जाए तो ये बाइक आपको 17 के एम पी एल तक का माइलेज देगी। टॉप स्पीड की बात की जाए तो ये आपको 19 के एम पी एल की टॉप स्पीड देगी। इसके बेसिक बॉडी डायमेंशंस एक बार आप डिस्प्ले के ऊपर देख लो। 17,000 इसकी एक शोरूम प्राइस है। अगर आपको अपने सिटी की ऑन रोड प्राइस जानी है तो वीडियो के नीचे जरूर एक बार आप कमेंट कर लेना। अभी जो आप इसका एग्जॉस्ट नोट सुन लो।